हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस थे सारे आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन वीडियोस की लिंक यहाँ पे मिल जाएगी। टाटा ग्रुप का आईपीओ से रिलेटेड बातचीत चल रही है, तो डेफिनेटली इस वीडियो को भी आप चाहो तो स्टडी कर सकते हो। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना and free stock market classes इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड एक सवाल सबसे ज़्यादा यहाँ पे पूछा जा रहा है एंड उसी के बारे में अभी हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं। दोस्तों, सबसे खास बात अगर हम लोग बात करें इस वीडियो में दो से तीन कुछ अच्छी चीज़ें आप लोग यहाँ पे सीख सकते हो। अगर आप लोगों को चीज़ें यूजफुल लगी तो आप लोग नोट करके भी यहाँ पे रख सकते हो। सबसे पहले शुरुआत करेंगे बेसिक इन्फॉर्मेशन के साथ, जैसे कि आज के दिन की बात की मतलब बाजार की बात करें तो निफ्टी फिफ्टी आज भी गजब का यहाँ पे भागा हुआ है, हंड्रेड प्लस पॉइंट की तेज़ी एंड वो भी इतने टॉप लेवल पे बहुत ही अच्छी तेज़ी मानी जाती है इतने टॉप लेवल पे। सेंसेक्स की बात करें तो यहाँ पे वन परसेंट तो सेंसेक्स भी भागते हुए देखने को मिला है, पाँच सौ साढ़े पाँच सौ पॉइंट की तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली है। बट यहाँ पे एक चीज़ है जिससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा नॉर्मल कमेंट्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं एंड वो कौन सी चीज़ है तो वो है यहाँ पे मार्केट एंड PORTFOLIO. इसका जो रिलेशन की अगर हम लोग बात करें, मार्केट मतलब जैसे निफ्टी सेंसेक्स भागता है उसकी बात करें एंड हमारे PORTFOLIO की हर एक का अलग अलग PORTFOLIO यहाँ पे रहता है। सो सर ये तो समझ में आ जाता है कि मार्केट में गिरावट होती है, मार्केट क्रैश हो जाता है, करेक्शन दिखाता है तो हमारा PORTFOLIO गिर जाए, ये तो एक आम बात है, इसमें कोई कंप्लेंट वाली बात है नहीं। पर आज के दिन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे स्टॉक मार्केट तो निफ्टी की बात करें, सेंसेक्स की बात करें, अच्छा खासा भागते हुए देखने को मिल रहा है। बट हमारा PORTFOLIO अगर हम लोग देखें तो कोई अच्छा परफॉर्मेंस नहीं, इनफैक्ट यहाँ पे हम लोग को डाउन यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ऐसा कैसे यहाँ पे, तो दोस्तों बहुत ही अच्छा सवाल है, हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। हालांकि इससे रिलेटेड भी बहुत बार मैं आप लोगों को अपडेट यहाँ पे दे चुका हूँ, सिखा चुका हूँ, बट डेफिनेटली इस वीडियो से भी आप लोगों को बहुत कुछ चीज़ें सीखने को यहाँ पे मिल सकती है। सबसे पहले आज बाज़ार क्यों तेज़ था वो हम लोगों को यहाँ पे एक बार चेक करना पड़ेगा। बहुत ही सिंपल आंसर है, हर किसी को ऑलरेडी पता होगा। नेक्स्ट, ये जो सिचुएशन है ये हर किसी के लिए सेम नहीं है। यस, ये सिचुएशन इन्वेस्टर आपने मतलब बोलते हैं ना अलग अलग टाइप के जो इन्वेस्टर है उनके हिसाब से ये सिचुएशन यहाँ पे चेंज हो सकती है। मैं एग्जैक्टली क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ अभी तो नहीं समझ में आएगा, थोड़ा सा पहले हम लोग सीक्वेंस को पकड़ लेते हैं। जैसे कि आज के दिन की तेजी का मुख्य कारण क्या था, तो तेजी का मुख्य कारण अगर हम लोग बात करें तो ये देखिए, पूरे सेक्टर को अगर आप लोग चेक भी करोगे तो यहाँ पे सिर्फ एक ही सेक्टर हम लोगों को ऐसा देखने को मिल रहा है जो कि हरे निशान में है। एक ही सेक्टर मतलब जो फाइनेंस से जुड़े हुए जितने भी कंपनीज है वो हम लोग को हरे निशान में देखने को मिल रहे हैं। बाकी सारे के सारे, ये सारे सेक्टर अलग-अलग नहीं है। प्राइवेट बैंक की बात करें, पब्लिक बैंक की बात करें, निफ्टी बैंक की बात करें, सबके सब ये फाइनेंस में ही यहाँ पे आ जाते हैं। एक ही सेक्टर की बात करें सो सिर्फ फाइनेंस सेक्टर अच्छा यहाँ पे चल रहा था। बाकी जितने भी सेक्टर्स है, चाहे ऑटो की बात करें, या फिर एफएमसीजी, आईटी या फिर मीडिया की बात करें, मेटल की बात करें, फार्मा की बात करें, रियल्टी सेक्टर की बात करें, सब में हम लोग को प्रॉफिट बुकिंग देखने को यहाँ पे मिली है। इतना ही नहीं, ये तो यहाँ पे निफ्टी के इंडेक्स से यहाँ पे बताए जा चुके पावर सेक्टर की बात करें, केमिकल सेक्टर की बात करें, सीमेंट की बात करें, स्टील की बात करें, सब में हम लोग को अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग थोड़ा-थोड़ा देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो आज के दिन का जो किंग था वो सिर्फ और सिर्फ फाइनेंस सेक्टर था एंड फाइनेंस सेक्टर में जो तेज़ी देखने को मिली है उसी के बदौलत हमारा मार्केट टॉप लेवल पे देखने को मिला है। बैंक निफ्टी आप चेक कर सकते हो, उसी के कारण हमारा मार्केट टॉप लेवल पे देखने को मिला है। एंड इसका सबसे मेन रीज़न है जो इंडेक्स का वेटेज है उसमें कौन से सेक्टर का सबसे ज़्यादा वेट है, तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों फाइनेंशियल सर्विसेज, यस मतलब बैंक, एनबीएफसी, इंश्योरेंस, ये जितने भी कंपनीज है वो इसी में आ जाते हैं। एंड अगर इनमें तेज़ी आ जाती है तो बाजार में ही तेज़ी आएगी। आप देख सकते हैं thirty seven percent which is more than one third. अगर आप लोग 100 डिवाइड बाई 3 करोगे तो thirty three point three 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 आ जाएगा, बट ये भी आप देख सकते हैं 37 है। मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि बैंक में तेज़ी तो मार्केट में तेज़ी, यही समीकरण आप लोग चाहो तो ऑलमोस्ट पकड़ के चल सकते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है, बट 10 में से 7 बार तो ऐसा ही होता है। देन अगर आप लोग देखोगे इसके नीचे भी है, आईटी है, उसी के साथ साथ ऑयल एंड गैस है एंड कंज्यूमर गुड्स, इन तीनों को भी अगर आप ऐड करोगे तो नियर बाय 39% के आसपास ऐसा कुछ तो समथिंग आएगा। एंड सिर्फ फाइनेंशियल सर्विसेज वाला जो सेक्टर है वो अकेला 37% देता है। मतलब आप देख सकते हो कि इन तीन मेजर सेक्टर को भी जोड़कर अगर आप लोग देखोगे तो फाइनेंशियल सर्विसेज वाला सेक्टर, फाइनेंस सेक्टर, बैंकिंग की बात करें, एनबीएफसी की बात करें, अकेला इन सभी लोगों को टक्कर यहाँ पे देता है। सो फाइनेंस सेक्टर में आज तेज़ी थी तो इसीलिए हम लोग को यहाँ पे पूरे बाजार में तेज़ी देखने को मिली। सो जिनके पास बैंक STOCKS रहेंगे, एनबीएफसी रहेंगे, उनके PORTFOLIO में हम लोग को अच्छा खासा, मतलब उन पर्टिकुलर सेक्टर में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली होगी। बट बाकी जितने भी STOCKS थे सभी जगह से हम लोग को प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली, जो कि एक एकदम आम बात है। जैसे आपकी हार्ट बीट कैसे चलती है ऊपर नीचे, वैसे ही Stock Market की हार्ट बीट है, ऊपर तो नीचे कोई ना कोई ये चीज़ें चलती रहेंगी। जिनके पास बैंकिंग STOCKS है उन लोगों को पता है, अच्छे अच्छे बैंकिंग स्टॉक है कि उस लेवल का रिटर्न अभी तक उनको नहीं मिला है। सो डेफिनेटली आज के दिन थोड़ा बहुत उनके STOCKS अभी यहाँ पे रिकवर करते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो ये तो चीज़ें चलती रहेगी, ऊपर जाएंगे, बाद में प्रॉफिट बुकिंग होगी, वापस ऊपर जाएंगे, ये तो चीज़ें चलती रहेंगी। बट आज के दिन का मैन ऑफ द मैच वाला कोई सेक्टर था तो ऑब्वियसली यहाँ पे फाइनेंशियल सर्विसेज वाला सेक्टर था। इसी एक सेक्टर के कारण जो कि इतना ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूट करता है इंडेक्स में, हम लोगों को बाजार तेज़ देखने को मिला है। ये सबसे पहले नॉर्मल रीज़न तो आप लोगों को पता होगा। एंड सबसे और एक खास बात जो मैं ऑलरेडी आप लोगों को लास्ट वीडियो में बता चुका हूँ कि रिलायंस भी आज पॉजिटिव था एंड एचडीएफसी बैंक भी पॉजिटिव था। उसके बाद आप देख सकते हो जो टॉप वेटेज निफ्टी 50 के टॉप वेटेज देखोगे, आईसीआईसीआई बैंक उसी में आता है, एचडीएफसी की बात करें वो भी पॉजिटिव था, कोटक महिंद्रा बैंक वो भी पॉजिटिव था एंड एक्सिस बैंक। सो 1 2 3 4 5, पाँच कंपनियां हम लोगों को यहाँ पे लगभग जो इंडेक्स में यहाँ पे आती है, पाँच ही है ना, 1 2 3 4 5 6, यस मुझे लगा था कोई तो मिस हो रही है। सो 6 कंपनी की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ दोस्तों तो लगभग हम लोगों को यहाँ पे तेज़ी पकड़ते हुए देखने को मिल रहे थे। तो उसी चीज़ के बदौलत हम लोग को बाज़ार में भी तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल चुकी है।
सो दोस्तों अभी आ जाते हैं कि आप लोगों का जो सवाल है बहुत ही सुंदर सवाल है। हर किसी रिटेल इन्वेस्टर के दिमाग में तो ये सवाल आना ही चाहिए कि मार्केट गिरता है तो PORTFOLIO गिरता है, चलो मान लेते हैं, पर ये क्या चीज़ थी आज Stock Market में तेज़ी एंड हमारे PORTFOLIO में गिरावट, ऐसा क्यों यहाँ पे चल रहा है। सो जैसे मैंने कहा कि फाइनेंस सेक्टर में ही तेज़ी थी, इसीलिए आप लोगों के PORTFOLIO बाकी सेक्टर में आप लोगों को प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी, तो आपके शेयर्स नीचे यहाँ पे आ चुके होंगे। पर दोस्तों मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा कि यहाँ पे जो पुराने शेयर होल्डर्स है, पुराने शेयर होल्डर मतलब ये जो सिचुएशन है ना, ये अभी आप लोगों को देखने को मिल रहा है कि मार्केट ऊपर था एंड फिर भी आपका PORTFOLIO डाउन, ये यूजुअली उन्हीं शेयर होल्डर के साथ होगा जिन्होंने बाजार में जस्ट अभी अभी एंट्री ली है। एक साल के भीतर अगर हम लोग बात करें, छः महीने के भीतर बात करें, तीन महीने के भीतर बात करें, एक महीने के भीतर बात करें, एक हफ्ते के भीतर बात करें, आप उसी कैटेगरी में यहाँ पे आते होंगे कि आपने अभी अभी बाजार में यहाँ पे शुरुआत की है। अगर मैं आप लोगों को बता दूं जो पुराने शेयर होल्डर है, अगर मैं अपनी भी खुद की बात कर दूं यहाँ पे, तो यहाँ पे हमारा PORTFOLIO में आपको बताना चाहूँगा कि कोई भी हमारा PORTFOLIO यहाँ पे लाल निशान में नहीं जा चुका है। हाँ, हमारे PORTFOLIO में क्या हो जाता है, मैं आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पे बताना चाहूँगा कि अगर यहाँ पे बाजार में गिरावट भी आ जाती है, बहुत ही अच्छी तरीके से सुन लेना, अगर बाजार में गिरावट भी आ जाती है हमारा PORTFOLIO फिर भी हरे निशान में यहाँ पे रहता है। हमारा in the sense of what, जिन जिन लोगों ने लंबी अवधि का यहाँ पे निवेश किया है उन लोगों का PORTFOLIO इस कैटेगरी में यहाँ पे आता है। थोड़ा सा अभी मैं इसको डिटेल में एक्सप्लेन करना चाहूँगा, तब जाके आपको इस चीज़ें समझ में आ जाएगी। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं एक स्टॉक के चार्ट पैटर्न के ऊपर। इसको सिर्फ एक एज अ डेमो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे स्टॉक में आप लोगों को ये चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। सो यहाँ पे ऐसा प्रॉब्लम क्यों होता है कि बाजार में हम लोग को तेज़ी देखने को मिले एंड आपका PORTFOLIO यहाँ पे नीचे जाते हुए देखने को मिला, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि आप लोग शॉर्ट टर्म वाले होंगे। Short term in the sense आपने अभी अभी बाजार में यहाँ पे एंट्री की होगी। अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है, आपने कई सालों तक बाजार में यहाँ पे अपना इन्वेस्टमेंट को कंटिन्यू किया है, सो डेफिनेटली आप लोगों को इस चीज़ों के साथ डील करना नहीं पड़ेगा। मतलब ये देखिए, अगर मैं यहाँ पे बात कर दूँ कुछ यहाँ पे, मतलब फर्स्ट जनवरी से अगर मैं यहाँ पे बात कर दूँ तो देख सकते हो इस स्टॉक का परफॉर्मेंस बिल्कुल भी आप लोगों को यहाँ पे कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा है। सो ऐसे वक्त हम लोगों को हमेशा लगता है कि कोई भी ज़्यादा रिटर्न्स यहाँ पे नहीं मिल रहे, या फिर अगर आप एक साल की भी बात करो तो आप खुद यहाँ पे देख सकते हैं, ऐसा लगेगा कि इस स्टॉक में कोई दम यहाँ पे है ही नहीं। सो आप लोग समझ सकते हो कि ऐसा लगेगा कि हमारा PORTFOLIO यहाँ पे नीचे जा रहा है। बट जैसे अगर मैं यहाँ पे पाँच साल का चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो इस कंपनी ने लगभग तीन सौ, साढ़े तीन सौ परसेंट के आसपास के रिटर्न्स दिए हुए हैं। सो मे, मेजर बताने का मकसद क्या है यहाँ पे कि यहाँ, यहाँ पे जिसने जिसने अभी अभी निवेश किया हुआ है, सो ऑब्वियसली यहाँ पे अप्स एंड डाउन्स तो चलते रहेंगे। सो कभी भी डाउन जाएगा तो आपका PORTFOLIO भी आप लोगों को लाल निशान में देखने को मिलेगा। बट यहाँ पे जिन लोगों ने निवेश किया होगा, मतलब मैं पाँच साल की बात कर रहा हूँ, पुराने शेयर होल्डर, सो आज उनका भी PORTFOLIO डाउन हुआ होगा, बट उनका PORTFOLIO रेड नहीं हुआ होगा। उनका PORTFOLIO में क्या होता है, जो परसेंट रिटर्न्स के रहते हैं वो कम हो जाते हैं, जो कि Long term Investment का सबसे बड़ा फायदा होता है, जो कि मैंने सैटरडे के दिन Stock Market Classes इस चैनल के वीडियो में भी कवर किया था कि आप जितना लंबा होल्ड करोगे आपको फर्क क्या पड़ेगा, यहाँ पे परसेंटेज ऑफ रिटर्न्स यहाँ पे कम होंगे। जैसे कि ये देखिए, मैं अभी आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, पाँच साल का चार्ट पैटर्न मैंने ओपन किया है, कितने परसेंट के रिटर्न थे, जैसे मैं रफली बोलना चाहूँगा 350% के रिटर्न्स थे। कितने? 350। बट आज आप देख सकते हो कितने हो गए, 318% के रिटर्न्स। मतलब आज भी पॉजिटिव ही है जो जिन लोगों ने पाँच साल पहले किया था, सिर्फ यहाँ पे उनके परसेंटेज ऑफ रिटर्न्स थोड़े से यहाँ पे कम हो जाते हैं। सो ये जो प्रॉब्लम है ना कि बाजार यहाँ पे तेज़ी में देखने को मिल रहा है बट हमारा PORTFOLIO ग्रो नहीं हो रहा है, ये इसीलिए हो रहा है क्योंकि आप शॉर्ट टर्म के इसमें आते हो। शॉर्ट टर्म मतलब जस्ट अभी अभी बाजार में एंट्री की है, जैसे मैंने शुरुआत में ही बता दिया। सो इमीडिएटली पैसा बिल्कुल भी नहीं बनता है बाजार में, आपको टाइम देना पड़ता है। एक बार आप लोगों ने यहाँ पे टाइम दिया सो आपका भी वक्त आएगा जब बाजार भी अगर गिर गया फिर भी आपका PORTFOLIO रेड छोड़िए, सिर्फ थोड़ा सा हम लोगों को प्रॉफिट कम होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। ओवरऑल आपका PORTFOLIO हरा भरा ही देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। अगर मैं आज के दिन अपनी बात करूँ, मेरा PORTFOLIO कोई भी रेड में यहाँ पे नहीं है। हाँ, परसेंटेज ऑफ अगर हम लोग बात करें प्रॉफिट की, वो कम होते हुए देखने को मिल जाता है, जो कि एक आम बात यहाँ पे रहती है। सो ये आपके साथ इसीलिए होता है क्योंकि आपने अभी अभी जस्ट बाजार में एंट्री की है। जैसे मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, आज की अभी की तारीख क्या है, 2021 यहाँ पे चल रहा है, हम कह सकते हैं 2025 तक अगर आप बाजार में कंटिन्यू कर लेते हो अच्छे STOCKS के साथ, तो ऑब्वियसली ये एडवांटेज आपके भी पक्ष में ऑटोमेटिकली ट्रांसफर हो जाएगा कि आज आप लोगों ने और एक्स वाई जेड किसी भी स्टॉक में हंड्रेड रुपीज़ में एंट्री किया है, वो आज नब्बे पे है, 2025 में वही स्टॉक अगर हज़ार का हो गया तो राइट, उसके बाद आप देख सकते हो नौ सौ रुपये का प्रॉफिट आप लोगों को पर SHARE, फिर वो हज़ार का SHARE नौ सौ पे भी हो गया, आपको लॉस वैसे नहीं होगा, आपका सिर्फ क्या हो जाएगा, प्रॉफिट कम हो जाएगा। सो ये हर किसी इन्वेस्टर के साथ होता है जो कि अभी-अभी बाजार में यहाँ पे एंटर कर चुके हैं। अगर आप एक लंबी अवधि के इन्वेस्टर रह चुके हैं, आपने बहुत पहले निवेश करके रखा हुआ है, इन शॉर्ट अगर मैं बात करूँ क्रैश होने से पहले भी अगर आपने निवेश किया था एंड उसके बाद मार्केट क्रैश भी हो गया होगा, स्टिल आप लोगों का PORTFOLIO आज लाल निशान में तो बिल्कुल भी नहीं जाएगा। हाँ, जो आपका प्रॉफिट था फॉर एग्जांपल हंड्रेड परसेंट था, वो आज शायद से नाइन्टी परसेंट आया होगा, एटी फाइव आ चुका होगा, ऐसा हम लोग मान के चल सकते हैं। सो ये एडवांटेज दोस्तों उन्हीं लोगों को मिलता है जो कि लंबी अवधि तक निवेश करते हैं एंड अपनी पोजीशंस को होल्ड करके यहाँ पे बैठ जाते हैं। सो अपनी पीरियड ऑफ होल्डिंग को यहाँ पे चेक कर लेना। अगर आप लोग यहाँ पे लंबी अवधि के लिए निवेशित रहोगे सो ये एडवांटेज आपको भी मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे भी कभी किसी ने निवेश किया था उनके लिए भी ये लेवल बिल्कुल फिफ्टी टू वीक हाई के करीब था। आज वो लेवल आप देख सकते हो हम लोग को लगभग फिफ्टी टू वीक लो पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है, तो इसीलिए वो भी यहाँ पे एंजॉय इस सिचुएशन को यहाँ पे कर रहे हैं। सो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों को एक कॉमन सेंस वाली जो बात है वो मैंने आप लोगों को बता दी। अभी जस्ट अभी अभी आप बाजार में एंटर हो चुके होंगे, इसीलिए आप लोगों को ये सिचुएशन का सामना करते हुए देखने को मिल रहा होगा, तो कोई चिंता की बात नहीं, आप लोग जरूर कंटिन्यू यहाँ पे कर सकते हो। एंड मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा, एक समय के बाद अगर आप पाँच साल, छः साल, सात साल होल्ड भी करते हो, उसके बाद आपकी फेवर में ये सिचुएशन भी आएगी। ये सिचुएशन मतलब कभी बाजार अगर जोरदार भी गिर गया ना, आपका PORTFOLIO, जैसे मैंने कहा ना कि मैक्सिमम लोगों का, लॉन्ग टर्म वालों का PORTFOLIO हरा निशान में ही यहाँ पे रहता है, सिर्फ प्रॉफिट थोड़ा सा कम हो जाएगा। सो इस सिचुएशन में अगर आपको आना है सो डेफिनेटली आपको उतना टाइम देना यहाँ पे पड़ सकता है, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ज़रूर है। सो दोस्तों इसीलिए मैंने आप लोगों को एक बार कहा भी था कि आप मतलब दीवारों के ऊपर छाप देना ये वाली चीज़ कि 250 दिन में से 230 दिन अगर आप एक इन्वेस्टर है तो आपके अगेंस्ट ही चलने वाला है, 20 दिन आपके फेवर में यहाँ पे रहेंगे। सो 20 दिन हमेशा आप लोगों को ज़बरदस्त रिटर्न यहाँ पे देते हैं। इन चीज़ों को किधर तो लिख के रखो, क्योंकि बाज़ार हमेशा जो इनिशियली मतलब अभी अभी जो बाज़ार में एंटर करते हैं उनके हमेशा बाइंग प्राइस के वो खिलाफ ही जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो इसका सोल्यूशन कभी भी एग्जिट करना यहाँ पे नहीं होता है। एंड इससे रिलेटेड भी दो इंपॉर्टेंट वीडियो मैं दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, ये वाला जो वीडियो है जो मैं ऑलरेडी बहुत बार बता चुका हूँ इसका रेफरेंस कि जब भी आप शेयर बाय करते हो वो गिर जाता है, सेल करते तो बढ़ जाता है। तो इस वीडियो को देख लेना, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। मैं कोशिश करता हूँ इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने की। एंड उसी के साथ साथ इसी हाल ही में हफ्ते में मैंने एक वीडियो भी बनाया था यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के चलते। ये देखिए, इन्वेस्टमेंट के कुछ पांच इंपॉर्टेंट सीक्रेट, उसमें से नंबर वन सीक्रेट की अगर मैं बात करूँ तो इसी के बारे में मैंने बात की थी कि अगर आप कुछ समय के बाद आप लोगों के पास इतना बड़ा एडवांटेज आ जाता है कि आप की जो रिटर्न्स रहेंगे वो कम हो जाएंगे, बट आपका PORTFOLIO रेड यहाँ पे नहीं होता है। सो ये सिचुएशन हर किसी के साथ होता है। जब मैंने भी मार्केट में शु-, शुरुआत की थी, सो ऑब्वियसली मेरे साथ भी यही चीज़ें होती थी कि निवेश करने के बाद शेयर मेरे बाइंग प्राइस के नीचे जाता था, निवेश करने के बाद मार्केट ऊपर जाता था, बट मेरा PORTFOLIO रेड देखने को मिलता था। एंड then बाद में कुछ सालों के बाद मैंने देखा कि मार्केट गिरने के बाद भी मेरा PORTFOLIO हरा भरा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ये सिचुएशन बिल्कुल आम सिचुएशन रहती है। सिर्फ एक ही चीज़ है कि यहाँ पे आपको कंटिन्यू करना यहाँ पे आना चाहिए। बहुत सारे लोग बीच में ही मैदान छोड़कर चले जाते हैं। सो आई होप, आशा करता हूँ आप लोगों के कुछ डाउट भी क्लियर यहाँ पे हो गए होंगे। तो जरूर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों। We will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।